Five, four, three, two, one. देशभक्ति दुनिया की सबसे शुद्ध भावनाओं में से एक है। एक देशभक्त अपने देश के लिए निस्वार्थ महसूस करता है। वह अपने देश के हितों और कल्याण को अपने से ऊपर रखता है। वह दो बार सोचे बिना अपने देश के लिए बलिदान देने को तैयार है। देशभक्ति एक ऐसा गुण है जिसे हर किसी को मानना चाहिए। हमारे देश को हमारी मातृभूमि के रूप में भी जाना जाता है और हमें अपनी माँ से प्यार करने के तरीके से प्यार करना चाहिए। जो लोग अपने देश के लिए उतना ही प्यार और भक्ति महसूस करते हैं जितना वे अपनी मां और परिवार के लिए महसूस करते हैं, वे सच्चे देशभक्त हैं। देशभक्ति एक ऐसा गुण है जो हर व्यक्ति के पास होना चाहिए। देशभक्तों से भरा देश निश्चित रूप से उस जगह की तुलना में रहने के लिए बेहतर जगह बनाता है जहां लोग धर्म, जाति, पंथ और अन्य मुद्दों के नाम पर एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं। एक ऐसा स्थान जहां लोगों के सामूहिक हित हों और मिशन निश्चित रूप से कम संघर्ष होगा। जब हर कोई राष्ट्र को हर पहलू में मजबूत बनाने के लिए समर्पित होता है तो ऐसा कोई तरीका नहीं होता जिससे देश विकसित और विकसित न हो। देशभक्तों ने देश के हित को अपने ऊपर रखा और उसकी भलाई के लिए काम किया। शांति और सद्भाव बनाए रखना एक अच्छा राष्ट्र वह है जहां हर समय शांति और सद्भाव बना रहे। लोगों में भाईचारे की भावना है और एक दूसरे की मदद और समर्थन करते हैं। देशभक्ति की भावना को एक देशवासियों में भाईचारे की भावना को बढ़ावा देने के लिए जाना जाता है। देशभक्त एक सामान्य लक्षण के लिए काम करते हैं और यह उनके देश की बेहतरी के लिए है। जब सभी को एक सामान्य लक्षण या मिशन की ओर प्रेरित किया जाता है तो ऐसा कोई तरीका नहीं है जिसे हासिल नहीं किया जा सकता। देशभक्त बिना किसी व्यक्तिगत स्वार्थ के अपने देश के लिए निस्वार्थ भाव से काम करते हैं। यदि हर किसी के पास देशभक्ति की भावना है और वह अपने व्यक्तिगत हित के बारे में नहीं सोचता है तो निश्चित रूप से देश को लाभ होगा।
यदि राजनीतिक नेताओं में देशभक्ति की भावना है तो वे देश के लिए वर्तमान परिदृश्य के विपरीत काम करेंगे, जहां सत्ता में रहने वाले लोग देश के उत्थान के लिए काम करने के लिए बजाय खुद के लिए पैसा बनाने में व्यस्त हैं। इसी तरह अगर सरकारी अधिकारियों और देश के अन्य नागरिकों को त्वरित पैसा बनाने या खुद के लिए त्वरित सेवाएं प्राप्त करने के बजाय राष्ट्र की सेवा करने के लिए निर्धारित किया जाता है तो भ्रष्टाचार का स्तर गिर जाएगा। देशभक्त होना एक महान गुण है। हमें अपने देश से प्यार करना चाहिए और उसका सम्मान करना चाहिए। उपरोक्त साझा देशभक्ति की भावना रखने के सकारात्मक बिंदु बताते हैं कि यह देश को समृद्ध और विकसित होने में कैसे मदद कर सकता है। हालांकि कुछ लोग अपने देश के लिए इस प्यार को अगले स्तर तक ले जाते हैं। किसी एक देश के प्रति अत्यधिक प्रेम और यह विश्वास करना कि आपका देश श्रेष्ठ है और महत्वपूर्ण है, इसे वर्णवाद कहा जाता है। चूंकि हर चीज की अति खराब होती है, इसीलिए किसी एक देश के लिए अत्यधिक प्रेम होता है। अपने देश की विचारधाराओं और अपने स्वयं के लोगों की श्रेष्ठता के तर्कहीन विश्वास के बारे में वर्णवादियों का दृढ़ विश्वास दूसरों के प्रति घृणा की भावना पैदा करता है। यह अक्सर देशों के बीच संघर्ष और युद्ध को बढ़ावा देता है, जिससे शांति और सद्भाव बाधित होता है। अतीत में ऐसे कई उदाहरण सामने आए हैं जिनमें अराजकतावाद के परिणामस्वरूप अनावश्यक संघर्षों को दंगों में बदल दिया गया है। देशभक्ति और अराजकतावाद के बीच एक बहुत पतली रेखा है। जबकि देशभक्ति स्वस्थ है, रूढ़िवाद कट्टर और तर्कहीन है। लोगों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उनकी देश के प्रति भक्ति और प्रेम समय के साथ चवन्नीवाद में न बदल जाए।